एक छोटी सी कटिंग को लगाकर आप अपने घर को जंगल का सा लुक दे सकते हैं और परमानेंट plant को लगा सकते हैं। एक बार आपके गार्डन में आ जाते हैं तो कभी नहीं जाते। फ्रेंड्स, आज ऐसी ही वीडियो लेके आई हूँ कि कटिंग से आप कौन-कौन से plant अभी भी ग्रो कर सकते हैं। अभी भी टाइम है कि आप कटिंग लगा सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही सुंदर madhukamini का plant है, बहुत ही खूबसूरत लगता है और इतनी ज़्यादा खुशबू आती है, बहुत ही ज़्यादा आपके घर को महका के रखता है। गुच्छों में फ्लावरिंग होती है और कटिंग से बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। फ्रेंड्स, अगर अभी भी लगाते हैं, सितंबर में भी बहुत सारे plant ऐसे होते हैं जो कटिंग से लग जाते हैं। बस ये है कि अगर जैसे ही फ्लावरिंग होती है उसकी टिप को तोड़ देना है, उसमें नए नए सूट्स आते रहते हैं। देखिए कितने सारे सूट्स मेरे आए हुए हैं इसमें, और जब गुच्छों में फ्लावरिंग होती है तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। दूसरा plant है ये बहुत ही खूबसूरत हाबरथीना का, बहुत ही खूबसूरत है और इसका जो फूल है भगवान को शिव को चढ़ने वाला फूल है। ये बहुत ही ज़्यादा इजी ग्रोइंग है और बहुत ही कम केयर में चलने वाला plant है। देखिए बहुत ज़्यादा इसमें फ्लावरिंग होती है। एक बेलनुमा plant होता है ये और इसको बेल की तरफ आप ऊपर चढ़ा सकते हैं और इसमें एक लाइट और एक डार्क कलर आता है, ब्लू कलर ही मैंने देखा है। तो इसको भी आप कटिंग से आप अपने गार्डन में लगा सकते हैं। बहुत ही इजी ग्रोइंग है। इसकी जो टहनियाँ होती हैं, ब्रांचेज होती हैं, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होती हैं, एक छोटी सी कटिंग से ही लग जाता है। उसके बाद है ये अजवाइन plant, जिसको कि अजवाइन plant बोलते हैं क्योंकि इसमें अजवाइन की तरह खुशबू आती है और एक छोटी सी कटिंग से लगने वाला plant है। वैसे इस ये ऑर्गेनो है जो हम लोग पिज़्ज़ा वगैरह में ऑर्गेनो यूज़ करते हैं ना, वही है। इसकी पत्तियों को सुखाने के बाद में ऑर्गेनो बनाया जाता है जो कि पिज़्ज़ा में काम आता है। और अगर आप देखिए बहुत ही ज़्यादा दवाई के भी काम आता है। इसको मैंने कट करके रख दिया है। अगर पेट वेट में दर्द होता है तो इसको यूज़ कर सकते हैं। कटिंग से इस टाइम पर लगने वाला सबसे सुंदर मेरा पौधा जो है ये टिकोमा का plant है। इसको मैंने एक डेढ़ साल पहले, दो साल पहले मैंने इसको कटिंग से ग्रो किया था और कुछ ही दिन में इसकी कटिंग लगने के बाद में फ्लावरिंग भी शुरू हो गई। फ्रेंड्स, अगर हम लोग plant नर्सरी से ख़रीद के लाते हैं तो हमको उतनी खुशी नहीं होती है जितनी खुशी हमको plant घर में अपने आप से कटिंग से ग्रो करते हैं तो उस plant को देख के जो हमें खुशी होती है ना, उसका तो आनंद ही कुछ और होता है। तो कटिंग लगाते रहिए और अपने घर में जो नए नए प्लांट्स को लगाते रहिए। देखिए एक बार फ्लावरिंग हो चुकी है, उसके बाद दोबारा से फ्लावरिंग करने को तैयार है। इसमें क्या है, गुच्छों में फ्लावरिंग होती है और साथ में ही फ्लावरिंग होती है। और ये जो plant आप देख रहे हैं ये इसकी हाइब्रिड वैरायटी है और इसको भी आप कटिंग से और सीड से दोनों से ही ग्रो कर सकते हैं। और इसके जो plant होते हैं थोड़े छोटे होते हैं। जो पहले वाला मैंने आपको दिखाया टिकोमा, उसके plant जो है वो काफ़ी बड़े हो जाते हैं, पेड़नुमा हो जाते हैं। अगर आप ज़मीन में लगाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा बड़े हो जाते हैं। आप चाहें तो इनको पॉट में लगा सकते हैं, पॉट में भी उतनी फ्लावरिंग करते हैं। उसके बाद ये रोज़ के plant हैं। रोज़ plant को आप हाइब्रिड को भी लगा सकते हैं।
और देसी को भी लगा सकते हैं। इस टाइम पर अगर आप देसी plant को, देसी गुलाब को लगाते हैं तो बहुत आसानी से इसकी कटिंग चल जाती है। और हाइब्रिड को लगाने के लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना है। सितंबर अक्टूबर में आप हाइब्रिड को भी लगा सकते हैं। ये सारे ही देसी हैं। और ये जो गुल्हड़ है ये आप लगा सकते हैं, हाइब्रिड वैरायटी का है, इसमें फ्लावरिंग होने को तैयार है, तो इसको भी आप कटिंग से सभी तरह के गुल्हड़ को लगा सकते हैं। आ, तो इनको आप ज़रूर अपने गार्डन में ऐड करिए। और ये बहुत ही सुंदर सा बेलनुमा plant है, bleeding heart. इसमें दो कलर आते हैं, एक वाइट है और एक रेड कलर आता है। इसको आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं और कटिंग से भी बहुत इजीली ग्रो हो जाता है। इसके जो अंदर आपको सीड दिख रहे हैं काले काले से, ये जब मैच्योर हो जाते हैं, पक जाते हैं, तो अपने आप भी इसके जो plant हैं वो ग्रो हो जाते हैं। देखिए कितना सुंदर लग रहा है और बेलनुमा होता है और बहुत ही कम केयर में चलने वाला होता है। हर जगह गुच्छों में इसमें फ्लावरिंग होती है। तो मैं कहूँगी कि ऐसे plant को आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करना चाहिए जो सदाबहार रहते हैं। और एक कैक्टस को भी आप लगा सकते हैं जिनमें कि फ्लावरिंग होती है, इस तरह के plant जो हैं। और इस plant को देख के मुझे बहुत ही खुशी होती है। ये मांडवेला का plant है, एक छोटी सी कटिंग से मैंने लगाया था। कहीं रेस्टोरेंट में खाना खाने के लिए गई थी और वहाँ पे मुझे ये दिख गया, तो मैं बहुत डर के मारे एक छोटी सी कटिंग लाई थी। मुझे विश्वास भी नहीं था कि ये लग जाएगी। देखिए इस तरह से फ्लावरिंग होती है, बहुत ही खूबसूरत plant होता है और इसकी पत्तियाँ भी बहुत ही खूबसूरत होती हैं। तो इस तरह के plant अगर आपको कहीं से भी कटिंग मिल जाती है तो आप ज़रूर लगाइए। बोगनवेलिया है जो कि दो कलर हैं और देखिए इनमें फ्लावरिंग होने को तैयार है। सारे ही plant जितने भी आप देख रहे हैं मैंने कटिंग से तैयार किए हुए हैं और मुझे बहुत ही अच्छा लगता है जब मैं कटिंग से plant लगाती हूँ और जब वो plant फ्लावरिंग करने लगते हैं तो देखने में बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है। उसके बाद मैंने गुलदाउदी बहुत सारे पॉट में, जो गर्मियों में हमारे जो कुछ plant ख़राब हो गए थे, जितने भी पॉट खाली हुए थे, मैंने सब में गुलदाउदी लगा दी है। और ये देखिए एग्लोनिमा की कुछ वैरायटी हैं और ये तो एग्लोनिमा नहीं है, लेकिन एग्लोनिमा को भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद ये बहुत ही सुंदर सा plant है ब्लू ब्लू डेज का, तो इसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। देखिए मैंने दो कटिंग इसकी लगाई थी और बहुत आराम से चल गई है। वैसे ये गर्मी का फ्लावर है लेकिन ये ख़राब नहीं होता है। इसमें फ्लावरिंग जो है वो गर्मी के टाइम पे विंटर तक होगी इसमें, उसके बाद इसमें फ्लावर कम आएंगे, लेकिन ये सदाबहार रहता है। उसके बाद ये पत्ते से ग्रो होने वाला जो है ब्रह्म कमल है, जिसको घर में लगाना शुभ माना जाता है। एक पत्ते से ग्रो हो जाता है। देखिए इसका जो मदर plant है ये है और मेरे को दो साल हो गए हैं इसको लगाए हुए। और इसमें देखिए अब नए नए सूट्स आ गए हैं। ब्रह्म कमल को आप जानते हैं फ्लावरिंग होने के लिए कुछ टाइम चाहिए होता है, तो इसमें फ्लावरिंग होने को भी तैयार है। और सकुलेंट की कुछ वैरायटी है जिनको आप लगा सकते हैं। इसका मदर plant है और नीचे आपने देखा जो मैंने अभी लगाया हुआ है, इस टाइम पर आप उनको भी लगा सकते हैं, बहुत आसानी से चल जाते हैं। हिबिस्कस की सारी वैरायटी को आप लगा सकते हैं। ये मेरी देसी हिबिस्कस के plant हैं जो कि पेड़नुमा हो गए हैं। अगर आप पॉट में लगाते हैं तो इनकी ग्रोथ को आप कंट्रोल कर पाते हैं। ये एक्जोरा का plant है जो कि बहुत ही इजी ग्रोइंग होता है और सदाबहार फ्लावरिंग करता है। बारिश के कारण से देखिए सारे फ्लावर गिर चुके हैं, बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ चार दिन लगातार बारिश हुई, उसके बाद गार्डन का ये हाल है कि फूल वूल जो हैं वो झड़ रहे हैं सारे। ये देखिए सारे मेरे देसी वाले जो हिबिस्कस होते हैं वो लगे हुए हैं। और ये चंपा का plant है, इसको भी मैंने कटिंग से लगाया हुआ है, इसकी अभी फ्लावरिंग होने को तैयार है। देखिए इसमें बर्ड्स बनी हुई हैं और धीरे धीरे ऊपर आ रही है। कुछ ब्रांचेज में इसकी हो चुकी है फ्लावरिंग और कुछ में होनी है। और ये मैंने सारे गुलदाउदी लगाई है जिनमें कि अभी बहुत ही सुंदर फूल आएंगे। जैसे ही अक्टूबर शुरू होता है गुलदाउदी में फूल शुरू हो जाते हैं और पूरे जाड़ों भर आपको फूल देते रहेंगे। मैंने जितने भी पॉट खाली हुए थे सभी में गुलदाउदी लगा दिया है। अभी देखिए इतने सारे लगाए हैं। अब जैसे बारिश थोड़ा कम होगी तो उसके बाद इनको थोड़ा धूप में रखना चाहिए जिससे कि फंगस ना लगे। मैं आपको दिखाती हूँ कि कटिंग से मतलब कितनी जल्दी ये ग्रो हो जाते हैं। कम से कम पंद्रह दिन पहले मैंने इनको लगा दिया था कटिंग से। अभी देखिए इनकी कितनी रूट बन गई है। आ, कल मैंने एक दिन के लिए इनको बारिश में भी रख दिया था पानी में, कि बारिश का पानी भी हमारे plant के लिए अच्छा होता है पर बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। एक दिन के बाद मैंने दूसरे दिन इनको छाया में रख दिया जहाँ बारिश नहीं आती। देखिए कैसी रूट बनी हुई है और पंद्रह दिन में ही इसमें गुलदाउदी में इतनी रूट्स आ गई हैं। तो देखिए आप अभी आराम से लगा सकते हैं। ये हिबिस्कस को भी मैंने कटिंग से लगाया हुआ है, ये पॉट में लगा हुआ है। तो देखिए आप ग्रोथ देख सकते हैं कितनी ज़्यादा हो रही है। तो कहने का मतलब है कि आप कटिंग से बहुत सारे plant तैयार कर सकते हैं और अपने गार्डन को जो है वो जंगल का लुक दे सकते हैं। और बहुत सारे plant जो हैं नर्सरी से ख़रीदने के बजाय आप अगर खुद से ग्रो कर लेते हैं तो बहुत ही ज़्यादा खुशी होती है और आपको पैसा भी खर्च नहीं करना पड़ता है और बिना पैसा खर्चे कटिंग से आप बहुत सारे plant लगा सकते हैं। मैंने अपने घर में सारे ही plant जो हैं वो कटिंग से ग्रो किए हैं। कहीं भी जाती थी तो वहाँ से कुछ ना कुछ कटिंग लेके आती थी, कुछ से मांग के, और जो लोग नहीं देते हैं वो थोड़ा सा चुराना भी पड़ता है। तो इसमें कोई बात नहीं है, plant की चोरी कोई चोरी नहीं कहलाती है। अगर आप घर के अंदर से उनके तोड़ें तब बुरा लगता है। किसी के घर के अंदर के लगे हुए plant को नहीं तोड़ना चाहिए। अगर वो दे देते हैं तो ठीक है, लेकिन सड़क में लगे हुए plant को हम ले सकते हैं। ये गोमफ्रीना है जो कि सदाबहार रहता है, इसमें भी फ्लावरिंग है। ये विंटर का फ्लावर भी है, ये सर्दियों में भी आता है और गर्मियों में भी। तो इसको आप सीड से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद देखिए ये भी बहुत ही खूबसूरत मुर्गा कल्कि का plant है। और ये देखिए हल्दी कुमकुम है, लेकिन कीड़े इतने ज़्यादा लगे हुए हैं कि बहुत ही ज़्यादा। इसको भी आप सीड से ग्रो कर सकते हैं। सदाबहार की जो हाइब्रिड वैरायटी है इसको मैंने पानी से बचा के रखा हुआ है, इसको भी आप अपने गार्डन में इस समय पर ऐड कर सकते हैं। ये जो plant है ये मजेठी बोलते हैं वैसे तो इस ये अपने आप ही जमे हुए हैं। क्रोटन के ये जो plant है इनको भी मैंने कटिंग से लगाया हुआ है। सारे ही जितने क्रोटन हैं ये सब मैंने कटिंग से लगाए हुए हैं, जो कि बहुत आसानी से चल जाते हैं और सदाबहार रहते हैं, बहुत ही खूबसूरत होते हैं और आपके गार्डन को हरा भरा तो बनाते ही हैं, एयर प्यूरीफाइंग का काम भी करते हैं। पीस लिली को भी आप डिवाइड करके लगा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत plant होता है, फ्लावर भी आता है और सदाबहार रहता है।
ये देखिए मैक्सिकन पिटूनिया की छोटी वाली वैरायटी है, बहुत सारे कलर्स मेरे पास हैं, तो मैंने इनको कटिंग भी कर दी थी क्योंकि देखिए अभी जैसे ही हम लोग सोच रहे थे कि बारिश कम हो गई है तो प्लांट्स की सफाई करेंगे, गार्डन को साफ़ करेंगे, तो चार दिन से लगातार बारिश हो रही थी। तो आज हमारे यहाँ थोड़ा धूप आई है। देखिए इस तरह से मैंने इनको कटिंग करके उसी plant में लगा दिया था और इनकी ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हो गई है ऊपर से, और फ्लावरिंग भी हो रही है। और देखिए सीड से भी ये ऐसे ही ग्रो हो जाते हैं, जहाँ पर इनके सीड गिरते हैं वहीं पर ये ग्रो हो जाते हैं। जिस पॉट में आप लगाते हैं तो एक से हज़ारों बन जाते हैं। देखिए इस तरह से कितनी ज़्यादा ग्रोथ हो रही है इनकी। और इनके भी बहुत सारे कलर्स होते हैं, विंटर के बहुत ही खूबसूरत फ्लावर होते हैं, तो इनको भी आप ज़रूर ऐड करिएगा। और ये मैंने लगाई थी कटिंग, देखिए ये भी बहुत अच्छी लग रही है। और ये पेंटास है, इसको भी आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। जितने फूल स्पंड हो जाते हैं उनको तोड़ते रहिए तो इनकी ग्रोथ अच्छी होती रहेगी। तो इनको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। इस टाइम पर ज़रूर लगाइए, कटिंग से भी लग जाते हैं और बहुत सारे कलर्स इसके आते हैं, तो आप सारे कलर्स को ऐड कर सकते हैं। मेरे पास दो कलर हैं, वाइट और पिंक जो है। और ये कैक्टस है, इसकी एक छोटी सी ब्रांच अगर आप लेते हैं तो बहुत ही खूबसूरत plant बन जाता है। देखिए इनको भी आप इस समय पे, इसको बस आप मिट्टी में रख दीजिए, ऐसे ही लग जाता है। और जेट के तो क्या कहने, कभी भी लग जाता है, लेकिन इस मौसम में अगर आप लगाते हैं तो बहुत जल्दी ग्रोथ हो जाती है। देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है, इतनी जल्दी रूट बन जाते हैं। इसमें कम से कम एक हफ्ता ही लगता है रूट बनने में और बहुत अच्छे से रूट बन जाती है। पंद्रह दिन में तो इसकी रूट काफ़ी डेवलप हो जाती है। तो इस plant को भी आप अपने गार्डन में इस समय पर जेड plant की कितनी ही कटिंग लगा सकते हैं, हज़ारों कटिंग आप लगा सकते हैं और अपने गार्डन को जंगल का लुक दे सकते हैं। देखिए आप मेरे जो गुलदाउदी लगी हुई है, अभी इनकी ट्रिमिंग करूँगी इस बारिश बंद होने के बाद में, तो इनकी ग्रोथ और अच्छी हो जाएगी। ये मेरे कुछ फ्रूट्स के लगे हुए हैं। ये वेंडरिंग जू है जो कि आप कटिंग से हज़ारों बना सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ था, लेकिन बहुत ज़्यादा बारिश होने के कारण से मैंने साइड में रखे हुए हैं ये plant अभी। और ये जितने भी plant आप देख रहे हैं सब कटिंग से लगे हुए हैं, बहुत ही खूबसूरत हैं और आपके गार्डन को हमेशा ही हरा भरा बना के रखते हैं फ्रेंड्स। तो छोटी छोटी कटिंग लाते रहिए और लगाते रहिए। देसी गुलाब है जिसको कि आप कभी भी लगा सकते हैं, लेकिन इस मौसम में अगर आप लगाते हैं तो बहुत ही जल्दी ग्रोथ हो जाती है और सदाबहार आपके गार्डन में रहते हैं। इस टाइम पर बहुत ज़्यादा कीड़ों का अटैक हो रहा है तो थोड़ा थोड़ा कीड़े भी लगे हुए हैं। ये देखिए बटर कप है जो बहुत ही खूबसूरत होता है, ये विंटर तक फ्लावरिंग करेगा। पूरी गर्मी इसने फ्लावर दिया, बरसात भी फ्लावर दिए, अभी ये विंटर तक फ्लावरिंग करेगा। इसको आप सीड से ग्रो कर सकते हैं और कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। सीड से भी इसके सीड कलेक्ट कर लीजिए, जैसे ही आपको सीड दिखते हैं तो कलेक्ट कर लीजिए। बहुत ही खूबसूरत plant होता है और पीला कलर जो है वो भगवान, सभी भगवानों को आप चढ़ा सकते हैं। तो आप अपने गार्डन में इसको भी ऐड कर सकते हैं। और देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और ये तो आप जानते ही हैं पोर्चुला पर्सलिन मॉस रोज को, इनको ये पूरी बरसात पूरी गर्मी ये फ्लावरिंग देते हैं। अभी इनको सेव करने का टाइम धीरे धीरे आ रहा है, दिसंबर जनवरी तक ये फ्लावरिंग करेंगे। उसके बाद इनको आप सेव कर सकते हैं अगले साल के लिए। ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर कि जो कोहरा होता है वो कम गिरे। अगर आपके यहाँ ठंड होती है, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड होती है। ये फोर ओ क्लॉक का plant है, मेरे आम के पेड़ के नीचे इसके सीड गिर गए होंगे। देखिए ऐसे ही लग जाता है, बहुत ही खूबसूरत plant होते हैं। तो इनको भी आप अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। ये जितने भी आप plant देख रहे हैं सारे मेरे कटिंग से लगे हुए हैं। देखिए ये ड्रेसिना की एक वैरायटी है, बहुत सारे plant लगे हैं, सिंगोनियम है, ये बहुत ही इजीली कटिंग से चल जाते हैं। तो डेफिन बिचिया का भी बीच में एक plant था और ये हाथी कान का plant है एलोकेशिया का, जो बहुत ही खूबसूरत होता है। फ्रेंड्स सारे ही जो plant हैं सब कटिंग से लगाए हुए हैं और देखिए इतनी जल्दी मैंने कटिंग से इतने सारे plant लगा लिए हैं, मुझे खुद ही यकीन नहीं होता। अब मुझे हैंडल करना भी थोड़ा मुश्किल होता है। तो ये सारे ही plant ऐसे हैं। देखिए नाग चंपा का plant है, कितना सुंदर फ्लावर आता है, कटिंग से ग्रो किया हुआ है और बहुत ही छोटे से plant में ये कटिंग लगाने के बाद में फ्लावरिंग करने लगता है। इसको मैं आपको दिखाती, लेकिन फ्रेंड्स इसमें अभी फूल आने वाला है तो ये इसके साथ नाइंसाफ़ी होगी। अगर मैं इसको निकाल के इसकी जड़ को आपको दिखाऊंगी तो इसमें फूल आने वाला है, तो ये ख़राब हो जाएगा। तो देखिए इस तरह से आप छोटी छोटी कटिंग लगा सकते हैं। नाग चंपा बहुत ही ईजीली चल जाता है। और ये जो है सॉन्ग ऑफ इंडिया का है, जो मैंने कटिंग से ही लगाया हुआ है। कटिंग से मैंने इसके दो तीन plant बना लिए हैं। और ये देखिए ये भी बहुत ही जल्दी डिवाइड होने वाला plant है। इसको आप कटिंग से भी लगा सकते हैं, लेकिन डिवाइड करके बहुत जल्दी बन जाता है। और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत plant है बेबी टीयर्स का। इसको भी आप कटिंग से लगा सकते हैं और कटिंग लगाएंगे तो ये बहुत ही जल्दी लग जाता है। और हैंगिंग बास्केट का बहुत ही सुंदर plant है ये। तो स्पाइडर plant देखिए, एक रनर से आप हज़ारों plant बना सकते हैं। इस बरसात में बरसात जाने से पहले आप हज़ारों plant बना सकते हैं। और ये डेफिन बिचिया का, ये डेवल बैकबोन का plant है। एक छोटा सा कटिंग भी आप कहीं लगा देते हो तो इसकी जो है ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो जाती है। तो इनको भी आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए। बहुत ही कम केयर में चलने वाले plant हैं और सदाबहार आपके गार्डन में बने ही रहते हैं। फ्रेंड्स इस तरह से अगर आप लगाते हैं तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आऊँगी, फिर मिलूँगी। Bye bye, thank you, take care.